हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है taeniasis और सिस्टिसर्कोसिस। ये डिजीज़ है जो कि taenia solium के कारण होती है। ठीक है, इसके पिछले वीडियो में हमने taenia solium का life cycle देखा था। Life cycle का जो वीडियो है वो आप सभी जा कर के देख लीजिएगा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो आज हम सभी देखेंगे कि taenia solium से क्या डिजीज़ होती है, इसका सिम्टम्स क्या है, ये बीमारी किस तरह से ट्रीट किया जा सकता है और इसे किस तरह से बचाया जा सकता है, control किया जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। Taeniasis. Cestodiasis is the disease in man caused by tapeworms. जितने भी टेप्स वॉर्म्स है उनसे जो डिजीज़ होती है वो सेस्टोडियासिस, क्योंकि ये सेस्टोडा से बिलोंग करते हैं। ठीक है, ह्यूमन बींग्स में जब इन्फेक्शन हो जाता है pork tapeworm से, जब वो pork tapeworm का जो सिस्टिसर्कोसिस फॉर्म होता है पिग के अंदर, उसका जो मसल्स में वो चला जाता है। मीजली पोर्क अगर हम खाते हैं तो ये डिजीज़ हो सकता है जिसके अंदर सिस्टिसर्कोसिस हो। ठीक है, यानी कि ब्लैडर वॉर्म प्रेजेंट हो टेप वॉर्म का। अब इसका जो बीमारी है, ठीक है, taenia solium से जो बीमारी होती है उसे हम taeniasis कहते हैं। और ये taeniasis और भयंकर हो जाता है जब ये सिस्टिसर्कोसिस का फॉर्म में चला जाता है। तो सबसे पहले देखेंगे taeniasis क्या है। जैसे ही हमने मीजली पोर्क, यानी वैसा पोर्क जो कि इन्फेक्टेड है, वैसा पोर्क खाया, पिग का मांस, तो बहुत सारा सिम्टम्स शुरू हो जाएगा, क्योंकि ये जो टेप वॉर्म है ये हमारे अंदर चले जाएंगे और ये अपना डेवलपमेंट करना शुरू करेंगे। तो इससे हमें सबसे पहले तो पेन होगा, स्टमक में पेन होगा, नोजिया, एनीमिया हो सकता है, क्योंकि ये ब्लड लॉस करेंगे, हमारे ब्लड में ये एंटर कर जाएंगे, तो एनीमिया हो सकता है। भूख ज़्यादा लगेगी क्योंकि ये सारा जो न्यूट्रिशन है ये हमारा ले रहे हैं। ठीक है, तो भूख बढ़ सकती है। इनडाइजेशन होगा, खाना अच्छे से नहीं डाइजेस्ट होगा क्योंकि स्मॉल इंटेस्टाइन को ये ख़राब कर रहे हैं, उसके वॉल में ये चिपक रहे हैं। इओसिनोफिल सेल्स जो है वो हमारे शरीर में बढ़ जाएंगे। ठीक है, क्योंकि हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा इन्फ्लामेशन हो रहा है। ठीक है, in blood and nervous disorders भी होगा। ठीक है, नर्वस सिस्टम पे भी ये अटैक कर रहे हैं क्योंकि ये कुछ टॉक्सिन्स रिलीज़ करते हैं। ठीक है, जो टेपवर्म्स होते हैं वो कुछ टॉक्सिन्स रिलीज़ करते हैं जिससे कि नर्वस डिसऑर्डर हो सकता है। इसके जो हुक्स है, सकर्स है, इससे इंटेस्टाइन में इरिटेशन होगा। ठीक है, इंटेस्टाइन बदहाल हो जाएगा, which may irritate reverse peristalsis leading to auto infection. देखिए ऑटो इन्फेक्शन क्या है, इंटेस्टाइन में जो ऑन्कोस्फेयर्स बन रहे हैं, अगर ये बैक फ्लो हो करके फिर से स्टमक में चले जाए, ठीक है, इंटेस्टाइन में जो ऑन्कोस्फेयर है वो अगर बैक फ्लो होके स्टमक में चले जाए तो ये ऑन्कोस्फेयर, सोचिए एक ऑन्कोस्फेयर में कितने सारे एग्स होते हैं, तो वो फिर से इतना सारा संख्या में बढ़ जाएगा और इससे जो है बीमारी और घातक रूप ले लेगी। तो ये है रिवर्स पेरिस्टालसिस या ऑटो इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है। यानी कि ये जो ऑन्कोस्फेयर्स है ये स्टमक में जाकर के फिर से एक भारी मात्रा में इनका नंबर बढ़ जाएगा, ये हो सकता है। सिस्टिसर्कोसिस में देखिए क्या हो रहा है, taeniasis और भी भयानक जब हो जाए तो सिस्टिसर्कोसिस बन जाता है। Encystment of bladder may take place in the host voluntary muscles, यानी कि ये हमारे मसल्स में भी जा कर के ये ब्लैडर बन जाएगा, ठीक है, ब्लैडर वाला फॉर्मेशन हो जाएगा और चारों तरफ से अपना एक सिस्ट बना लेगा, एक कवरिंग कर लेगा। और ये ज़्यादातर हार्ट के मसल्स में होता है, कार्डियक मसल्स में और वॉलंटरी मसल्स, यानी कि वही जो शोल्डर थाई के मसल्स है, ये सारी जगहों पे। और कभी कभी ये हमारे बहुत ही इम्पॉर्टेंट ऑर्गन्स, लीवर में, आई के मसल्स में, ब्रेन तक में ये जा सकता है। और ये जो सिस्टिसर्कोसिस है ये बहुत ही भयानक रूप है टेपवर्म्स का। अगर ये ब्रेन में चला जाए तो नेक्रोसिस हो सकता है, ठीक है, ब्रेन सेल डेड हो जाएंगे। पेशेंट जो एपिलेप्टिक बिहेवियर, यानी कि जो मिर्गी का दौरा जैसे होता है उस तरह की हरकत करना पेशेंट शुरू कर देगा। अब इसका टेस्ट क्या है, किस तरह से इसे हम पहचानें? अगर taeniasis किसी को हो गई है, ठीक है, तो उसके जो एग्स है, ये जो ग्रेविड प्रोग्लॉटिड रिलीज़ होते हैं, ठीक है, ये हम देख सकते हैं जिसे बीमारी हुई इसके फीसिस में, स्टूल में हम देख सकते हैं। सिस्टिसर्कोसिस होने से देखो बहुत चीज़ें होती है, देखना पड़ेगा कि टेपवर्म का हुक या स्कॉलेक्स तो नहीं है माइक्रोस्कोप में, लार्वी तो नहीं चला गया है मसल में, मसल्स में जाके वो सिस्टिसर्कोसिस तो नहीं बना रहा है। एक्सरे करना पड़ सकता है, ब्रेन में देखने के लिए सीटी स्कैन, एमआरआई, ये सारी चीज़ें सिस्टिसर्कोसिस होने से बहुत ही डेंजर हो जाता है। ट्रीटमेंट देखा जाए तो टेपवर्म्स को, ये भी तो एक तरह के हेलमिंथ है, तो एंटी हेलमिंथ ड्रग्स जो होता है पैराजिक्वेंटेल, और सबसे कॉमन है एल्बेंडाजॉल। हमने बार बार पढ़ा है एल्बेंडाजॉल जो है एंटी हेलमिंथिक ड्रग्स है।
तो इससे क्या होगा, हेल्प होगा पेशेंट का बीमारी को ठीक करने में। और कभी कभी क्या होता है, जो स्कॉलेक्स अगर किसी के इंटेस्टाइन में या कहीं पे धंसा हुआ एम्बेडेड है तो ये फिर से एक नया स्ट्रॉबिला बना लेगा, यानी फिर एक नया टेपवर्म बन जाएगा। तो इसको स्कॉलेक्स को निकालने को, जो इंटेस्टाइन में धंस गया है स्कॉलेक्स और ये फर्दर ग्रो कर रहा है और एक नया टेपवर्म बना रहा है, इसको सर्जरी के थ्रू निकाला जाता है। ये बहुत ही मुश्किल प्रोसेस होता है सर्जरी के थ्रू स्कॉलेक्स को निकालना। तो हमें पता है prevention is better than cure, बीमारी होने से पहले ही उसे ख़त्म कर दिया जाए। तो इसे बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं, तो सबसे पहले तो मीज़ली पोर्क खाना बंद करो, ठीक है। जो पोर्क है यानी कि पिग का मीट है, वो अगर अंडर कुक्ड है और उसमें ये सिस्टी सर्कस प्रेजेंट है तो उसे खाना हमें बंद करना पड़ेगा। जो पर्सन को ये बीमारी हो गई, चूँकि उसके फीसिस में हमें पता है बहुत सारे एग्स रिलीज़ होते हैं, ऑन्कोस्फेयर रिलीज़ होते हैं, तो ऐसे जगह पे जहाँ पे ये बीमारी हो गई है उनके फीसिस को प्रॉपरली डिस्पोज करना पड़ेगा, ठीक है, डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा। और पिग्स जहाँ पे रहते हैं, ठीक है, उनको अगर ये हो गया तो उनसे भी बचना पड़ेगा, ठीक है, और पिग्स को भी बचाना पड़ेगा ताकि उनमें ये इन्फेक्शन ना हो जाए, ताकि पिग्स ये सारी चीज़ें जहाँ पे बड़ी संख्या में पिग्स को पाला जाता है उनको रख रखाव अच्छे से करना चाहिए, ठीक है। तो यही था दोस्तों आज का टॉपिक। आज हमने देखा कि taeniasis जो डिजीज़ है इसका क्या सिम्टम्स है, ट्रीटमेंट क्या है, control क्या है। इसके पहले हमने life cycle का जो वीडियो बनाया है वो आप जा कर के देख सकते हैं, life cycle taeniasis का पूरा। taeniasis जो डिजीज़ है ये taenia solium के कारण हो जाता है। taenia solium जिसे pork tapeworm भी कहते हैं, ये एक फ्लैटवर्म है। देखिए फ्लैटवर्म्स में क्या होता है, इनमें एलिमेंट्री कैनाल नहीं होता है, ठीक है, यानी कि इनमें एलिमेंट्री कैनाल नहीं है खाने के लिए, क्योंकि ये जो चीज़ें खा रहे हैं ये डाइजेस्टेड चीज़ खाते हैं। ह्यूमन बींग्स जिस चीज़ को पचा देता है वो चीज़ खा रहे हैं, तो इन्हें खुद से डाइजेशन करने की ज़रूरत नहीं है, तो इनमें एलिमेंट्री कैनाल भी नहीं होता है। ये इतने फ्लैट वर्म्स होते हैं, इसीलिए इनकी बॉडी सेगमेंट्स में होती है। ये सारी चीज़ें हम पहले भी देख चुके हैं, ठीक है। फिर हमने देखा कि इनसे जो डिजीज़ होता है taeniasis, ये अगर और कॉम्प्लेक्स हो जाए तो सिस्टीसर्कोसिस हो जाता है, ठीक है। फिर हमने देखा कि पता लगाने के लिए इसके हम क्या क्या टेस्ट कर सकते हैं, और फिर हमने देखा क्या क्या दवाइयाँ ली जा सकती है, इवन कभी कभी सर्जरी करनी पड़ती है, ट्रीटमेंट। और लास्ट में हमने देखा prevention क्या है, इसका प्रोफाइलेक्सिस क्या है। तो दोस्तों यही है आज का वीडियो। अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और हाँ, life cycle की वीडियो भी जा कर के देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Thank you so much everyone.